हेलो स्ब्रेंट्स तो जैसा कि मैंने आपको बदाया था कि हम अपनी नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें बात करेंगे कि जो साइंटिफ नोडेशन होती है उनको हो मल्टिपला है डिवाइड और सब्टेक्ट कैसे करते हैं तो हम पहले पढ़ लेते हैं कि जो मल्टिपलेशन और डिविजन कैसे हमारा तो जब एनको मल्टिपलाई और डिवाइड करते हैं तो हम अपना जो डिजू होता है जो दो डिजिट नम होती है उनके इंदर थो उनको हम navy करते हैं और जो पाभर्र थो टी है give पामिटपलेशन लेकिस में एड्ड कर देते हैं और जब उनको chaos क करते हैं तो उन powers को हम माइनस कर देते हैं जैसे मैं आपको बताता हूं example के जरिए जैसे two values हैं two हमारी scientific mutations हैं इनको हमें क्या करना है इनको हमें multiply करना है तो सबसे पहले जाए जो इनकी हमारी एनन डिजिट है यह हमारी क्या है उनकी डिजिट वैल्यों है इनको हम हो गया क्या करेंगे ना जो डिजिट्स वैली होगा चो वही सेम तरीका है हमारा जो डिजिट्स वैली होती है हमारी उनको हम нормально डवायट करेंगे, बिल्कुल जैसे हम करते हैं, जैसे हम पड़ा हुआ अभी तक और जो powers होती हैं, powers के लिए क्लिया करते हैं हम जो powers को subtract करतegen हैं यानी कि उपर वाले मैं से नीचे वाली power को हम subtract करेंगे बिल्कुल जैसे हम करते हैं जैसे उपर four nine zero nine into ten to power minus seven अब इसको आप चाहें तो point को shift कर सकते हैं जब हम right में shift करेंगे point को तो power क्या हो जाएगे हमारी minus में बढ़ जाएगे ठीक है तो और क्या होगी हमारी एक और minus में हो गई तो minus eight हो गई तो इस तरीके से होता है इनका division now another example यह हमारे पास nine point eight है यह हमारा ten point power minus two है यह हमारे पास two point five to minus six तो दोनों को multiply कर रहे तो digits value को हम normally multiply करेंगे यह दो डिजिस value हो गई हमारी nine point eight multiply by the two point five और power में क्या करते है एड़ करते हैं तो minus two को add करेंगे हम minus six के साथ तो इसको हम solve करेंगे नर्मल सी है multiply यह हो गया हमारा solve करना minus two और यह वो क्या हो जाएगा हमारा minus six तो minus eight नों को multiply करके हमारे इतनी value आती अब अगर हम चाहते हैं इसको shift करना 24.50 अगर हमने इसको left में shift किया तो एक value करना है जैसे हम करते हैं और जो पावर्स हैं अगर multiply कर रहे हैं तो हम एड़ कर लेंगे चाहिए वो negative की है चाहिए वो positive की है नौर्मल एडिशन करेंगे अगर आप एड़ेस्ट करना चाहते हैं अपने answer को तो जितनी values अगर आपने point को left में move किया आप उतनी प्लंस की पावर एड़ कर देंगे और जितने point आपने अगर उसको right में move किया तो उतनी आप minus कर देंगे power हमारी चीक है जैसे हमने इसमें अभी किरा था अगर हमने जितना इसको right में move किया right में move किया है तो power हमारी क्या हो जाएगी उतनी ही minus हो जाएगी माइनस seven में से minus one हो गया हो गया हमारा minus eight okay now addition and subtraction अब उनको add और subtract कैसे करते हैं तो इसके बार में पढ़ लेते हैं सबसे पहले क्या होता है जिसको जिन numbers को हमें subtract या addition करना होता है सबसे पहले जो उनकी exponential power है वो हमें save करना पड़ती है इसमें जो खास बात क्या है कि exponential जो power होती है उस exponential power को हमें same करना पड़ेगा यह बहुत important है यह बहुत बात करना पड़ेगा हमें तो सही होना चाहिए जैसे मैं आपको example के ज़री समझाने को जिस करता हूँ जैसे 6.65 into 10 to power 4 को add करना है मैं 8.95 into 10 to power 3 अब यहां पर क्या है exponential power देखते हैं exponential power सेम नहीं है इनको add करना है सबसे पहले क्या करेंगे है exponential power को आप same करो आप किसी भी इसकी power को 3 कर लो या इसकी power को 4 कर लो अच्छा अब इसकी power को 4 कब करेंगे हम plus में power का बढ़ती है जब हमारा point left में move करता है तो हमने अपने इस point को left में move करा दिया एक point 8.95 ता उसको क्या कर दिया हमने 0.895 जिससे क्या हो गया हमारा एक power plus में हो गई अब यहां भी 10 to power 4 होगा यहां से common ले लेते हैं 10 to power 4 यहां से common ले लेते हैं 10 to power 4 यहां क्या बच गया सकते हमें उनको बता दोगा कैसे करना है इसको कर लिए इसको अगर हमने minus 2 कर लिया तो minus 2 minus 3 को क्यों करेंगी वहां हमगों से common करते हैं तो और हमने 1 point left में कर जाए तो एक पलस की पाव हैड हो जाएगई पावरहर बंदो तो क्या हो जाएग हमारी लिए minus 2 हो गया और यहां भी कैसे करती फटाफ़र से ठीक है यहां पर देखते हैं तैंट पावर फाइव और टेंट पावर थी यहां वी चाय एडिशन सब्ट्रेक्टर में क्या देखना पड़ता है हमें एक्सपॉइंशे पावर देखनी पड़ती बरावर कैसे करे जाएंगी या तो इसको फाइल कर ल पावर फ्रेंट पावर तो इस तरीके से इन जो सांटिफिक वैल्यूज होती है इनको मल्टिप्लाइड और सब्सक्ट क्या जादा है यह अब आपको समझ मां आगया होगा फिर भी कोई डाउट है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं और अपना प्लीज एक्सराइस एंसे कोई डाउट आथा तो आप मेरे से पूछे ओके तैंक्यू इससे आगे हम नेक्स वीडियो में बात करेंगे